ज्यों ही जून जुलाई का महीने आता है, सरकारी विभाग में तबादलों का दौर शुरू हो जाता है और फिर जब सरकारी आदेशानुसार कर्मचारी एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय या फिर एक प्रखंड से दूसरे प्रखंड में स्थानांतरित होते हैं तो कई वर्षों तक साथियों के साथ किए हुए कार्यों के सुख, दुख, आशा, निराशा इन सबों को लेकर के कई प्रकार के शब्द मन में सामने आते हैं और फिर मन ज़रूर कुछ क्षण के लिए मर्माहत हो जाता है। हालांकि आपके सामने जो दृश्य मैं जोड़ रहा हूँ, यह तेघड़ा प्रखंड के प्रखंड बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय का है, जहां की एक data entry operator Chandan Kumar सहित कई महिला पर्यवेक्षिकाओं का स्थानांतरण हुआ है, जिसमें लीला कुमारी, कुमकुम कुमारी, रीना कुमारी, इंदु कुमारी और किरण कुमारी है। हालांकि ये सभी कई वर्षों से एक साथ तेघड़ा प्रखंड में काम कर रहे थे और जब इन सबों के स्थानांतरण की बात आई तो सबों की आंख नम थे। हालांकि इस बात को ये लोग भली भांति जानते हैं कि जिस सेवा में ये लोग हैं वहाँ स्थानांतरण एक सामान्य सी प्रक्रिया है, जहाँ उन्हें कहीं ना कहीं कई प्रखंडों का दौरा करना पड़ता है, कई वैसे पदाधिकारियों के साथ काम करना पड़ता है जिनमें कभी वो अपने आप को असहज महसूस करते हैं, कभी सहज महसूस करते हैं, कभी उन्हें खुशी मिलती है, कभी उनके सामने कई सारे प्रश्न होते हैं। लेकिन फिर भी जब जाने की, जब विदाई की बारी बारी आती है, जब एक जगह से दूसरे जगह जाने की बारी आती है तो आंखें नम हो जाती है और शब्द बौ बौने हो जाते हैं, शब्द कम पड़ जाते हैं, शब्द चुप हो जाते हैं। यही दृश्य है और आज इन सभी पर्यवेक्षिकाओं की आंखें नम हैं। इनके पदाधिकारी किस रूप में इन्हें यहाँ से विदा करें कहना मुश्किल है, लेकिन इस क्षण को यादगार बनाने के लिए साथ काम कर रहे सहकर्मी और सभी स्थानांतरित हुए पर्यवेक्षिकाओं ने पेड़ लगाकर जहां एक तरफ प्रकृति के अमूलचूल परिवर्तन और वरदान के कसम को एक और नया आयाम दिया, एक नया और जोर दिया, वहीं दूसरी तरफ कहीं ना कहीं अपने स्थानांतरण का एक अमिट छाप छोड़ा कि जब जैसे ज्यों ही और जब कभी भी ये लोग प्रखंड कार्यालय में आकर इन पेड़ को देखेंगे तो कहेंगे कि मेरे उस वर्ष के स्थानांतरण की ये पेड़ निशानी है। और फिर अपने आप में प्रकृति के आशीर्वाद का जो श्रृंगार होता है वह शब्दों से परे होता है। हालांकि नम आंखों से इन सबों के स्थानांतरण की जो विदाई है बिल्कुल मर्माहत है, काफ़ी दुखद है और अधिकारियों में भी मलाल है, अफसोस है कि कई वर्षों के काम के बाद आज स्थानांतरण हुआ।